जेएटी की काउंस्लिंग स्टार्ट होने वाड़ी है उनसे पहले सभी स्टूडेंट के माइंड में एक ही क्यों से नूट रहा है कि जेएटी में कौन-कौन सी गॉर्मेंट कोलेज हैं क्योंकि जेएटी की जब लिस्ट आती है तो उसमें प्राइवेट गॉर्मेंट और एफिलेटेट सब कोलेज हैं वो साथ में आती है लेकिन गॉर्मेंट कोलेज कौन-कौन से हैं कौन-कौन सी किसमें नॉर्मल सीट हैं वो केसे पता चलेगा उसको लेकर आज के इस वीडियो में सारी चर्चा करने वाले हैं आज के इस वीडियो में ज़ आजस्तान के इस वीडियो को पूरा अच्चे से समझना क्योंकि इस वीडियो में मैंने पूरी चीजें Moleise करके एकदम ranking के अनुसार college को वेरियता दी है कि कौन सी कोलेज मतलब किस ranking के अनुसार आपको fill करनी चाहिए वो सकता है कि इस बार कुछ कोलेजे हैं वो JT में नई एड हो जाए 8-10 कोलेज नई एड होगी तो जो भी कोलेजे नई एड होगी तो वो कोलेजे उनके नीचे रख देंगे ठीके जो मैंने अभी तक लिस्ट बनाई है वो तक आपको वेसे ही पढ़नी है ठीके वो मैं अभी इस वीडियो में आगे पूरा समझाऊंगा कि आपको उस लिस्ट को कैसे पढ़ना है ठीके और कोलेजे को वेरियता किस हिसाब से देनी अगर आप किसी सेतर से बिलों करते हो जिसमें कोलेज नजदीक है तो वो आप अपने हिसाब से करम उस कोलेज का चैंज कर सकते हैं लेकिन जहां तक मुझे लगा है जहां तक कोलेजों की रेंकिंग है उनी के अनुसार मैंने कोलेजों की लिस्ट बनाई है जो मैं आपको काफी लंबे टाइम से मेरे दोस्त परेशान है तो उनको आज प्रोवाइट करवाने वाला हूँ तो आपसे रिक्वेस्ट हैं कि अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है और एक किस कॉलेज की कितनी फीस है तो पहले वो वीडियो ज़रूर देखे ठीके वीडियो के description box में दोनों के link mention है और वीडियो के description box में WhatsApp group का link mention है WhatsApp group को ज़रूर जोइन कर ले क्योंकि whatsapp group पे आपको ये list है college हों की वो मिल जाएगी और जैसे भी कुछ college हो में कि इस बार जो नई college इंड होगी वो तो अभी तब मेरे को भी पता नहीं है लेकिन बता सकते हैं लेकिन मतलब 100% सी और नहीं बता सकते हैं कौन-कौन सी एड होगी तो हम बिना किसे time waste किये वे जानते हैं कि कौन-कौन सी college है वो government है ठीक है अगर आपको list चाहिए तो whatsapp group में join ह जाना वहां मैं आपको provide करवा दूँगा ठीक है तो अब हम जान लेते हैं list ठीक है तो यह JT 2023 के लिए government college हों के list है मैंने यह seatे mention नहीं की है कि कौन सी college में कितनी seat है seat जैसे ही मैं mention कर दूँगा तो आपका अगर मतलब seat matrix आ जाएगा क्योंकि कभी मतलब हर साल होता है कि थोड़ा बहुत seatों में variation रहता है ठीक है लेकिन फिर भी last year के हिसाब से मैं बताने से कोई मतलब नहीं है मैं जैसे ही seatों का नई मतलब आएग कि किस college में कितनी seat है तो आपको बता दूँगा एक बार आप जान ले मै मैंने फस्क नमबर पे रखा है रसी उदेफूर को रास्तान college of agriculture जो MPUT के एंडर में college आता है ठीक है एक साइड में आपको university भी लिखा है कि कि इस university आपको degree मिलेगी college कौन सी है काँ पे है ठीक है सारी चीज़ें आपको मिलेगी और normal seat देको जितनी भी जो government college होती है जो old government college ह उनके आग उनमें ही normal और private payment seat होती है बाकि private college हो में और affiliated college हो new government college हो में सब में normal seat ही होती है ध्यान रखना ठीक है तो आपको कोई भी दिक्कत हो तो इन नमरों पे message कर देना अब देखो RC college नमबर second पे मैंने रखा SK जोबनेर को ठीक है जो SK जोबनेर से related है उसके बाद मैंने लेका है college of agriculture विकाने पिर college of agriculture जोदपुर, five number पेą college of agriculture कोटा, six number पे college of agriculture भील वाडा, так seven number पे college of agriculture लाल सुर्दोस्ता, eight number पे college of agriculture सुमेरपुरफाली, nine number पे college of agriculture नागोर, अब देखो dस नमर पे मैंने रखा है college of porticulture and forestry जालावाड, paraculture के अंदर ठीक है तो यह द्याद रख कर सकते हैं मैंने विरियता दी है अपनी कटोप के हिसाब से कोलेज के केंपस के हिसाब से कोलेज केसा है पूरी चीज़े अनलाइस करने के बाद दी है क्योंकि आप होटे कल्चर में जाना चाहते हैं तो भी यहां के वर्णा इस को ठाके नीचे आप रख सकते है ठीके उसके बाद में राखा हैं में कोलेज आईगरी कलछर फथेफूर फिर कोलेज आईगरी कल्चर भरत-फ़र्ट-पूर जो कुमेर में है ठीक है उसके बाद में College of Agriculture उनियारा टॉंग, College of Agriculture कोटपुतली जेपूर, College of Agriculture स्रीगंगानगर, College of Agriculture नोगाम अलवर, College of Agriculture किसरड़िगन बास, अलवर, फिर 18 नमर पे CRC Government PG College स्वाइमादेपूर, 19 नमर पे BBD, Government PG College चीमनपूरा जेपूर, 20 नमर पे College of Agriculture हनुमा मासवाडा, 24 नमर पे College of Agriculture मंडावा, 25 नमर पे College of Agriculture जिलाई टॉंग, 26 नमर पे College of Agriculture भूसार, 27 नमर पे College of Agriculture बाहितू, 28 नमर पे College of Agriculture फिथमकूरी, 29 नमर पे College of Agriculture चांदकोटी, 30 नमर पे College of Agriculture हिंडोली, 31 नमर पे CHF जिसमें आप फोरेस्टी, अगर किसी को फोरेस्टी में नही तो आपके लिए हम इतनी मैनत करते हैं तो आपके लिए हम इतनी मैनत करते हैं तो आपका एक फर्ज बनता है चैनल को सब्सक्राइब पढ़ना और वीडियो को लाइक सेर करना ठीक है अब 32 नमर पे देखो जितनी भी जो न्यू गोर्मेंट कोलेज है उनमें मैंने सबसे पहले रखा है गोर्मेंट एगरी कल्चर कोलेज तीजारह अलवर अभी तक उनमें नहीं आया की पेमेंट सीट होगी या नहीं होगी इस बार थोड़ा चैंज होगा तो वह आपको बता दिया जायेगा ठीक है तो ये चीज़ें आपको ध्यान रखनी है अब देखो college of उसके बाद मैंने लिखा है कि ये क्यों लिखा आप सोचोगे कि new government college को किस है साथ पर अनलाइज किया है तो वहाँ कुछ teacher की वज़े से ठीक है पढ़ाने वाली class है कैसी लगरी वो सारा देख के अनलाइज किय वाड़ा उदेपूर में जो MPUT उदेपूर से है उसके बाद में college of agriculture जोगी वाड़ा भादुरा जो एसके आरियू विकानेर से affiliated है उसके बाद में मैं लिखा है college of agriculture परहतपूर जो एसके अन्योबनेर से है ठीक है फिर आप अपनी इस list में देख सकते है मैंने साही सारे सा college की कितनी कटोक जाएगी वो वीडियो मैंने डालडा क्या already तो वहाँ वो वीडियो जाके आप जरूर देखे ठीक है और किस college की कितनी फीस है वो भी वीडियो already वहाँ पर uploadate है नीची description box में मैं link mention कर दूँगा वहाँ जाके इन वीडियो को आप देखोगे तो आपके सारे सारे doubts clear हो जाएंगे ठीक है और ज्यादा भी अगर को आपके कोई doubts चलते हैं तो whatsapp group में join रहे ना क्योंकि youtube पे live daily daily session चलता है तो उनमें आप अपने doubts clear कर सकते हैं ठीक है वो only JITCVT को लेकर ही video मतलब live session आपके लिए चलाए जा रहे है ठीक है तो यह जितने भी जो government college थी व पर आपको uplapped करवा देगा और वो college आपको कब uplapped करवाएगी जब counselling start होगी तो जितने भी जो आपके affiliated college है ठीक है private college है वो आपको available करवा दी जाएगी तो आपके कोई भी query हो कोई भी दिक्कत आ रहे है तो जो यह नीचे help line number दे रहे हैं इन पर आप contact कर सकते हैं ठीक है म बड़े भाई आप पूर सकते हैं मैं आपकी ज़रूर help करूँगा वीडियो पसंद आए तो वीडियो को like करें अगला वीडियो आपको किस topic पर चाहिए ये भी comment box में ज़रूर comment करें ठीक है मिलते किसी नई वीडियो में तब तक के लिए स्वस्त रहे मस्त रहे देखते र कर एंजसे हैं मैं तब आखे त सब सते हैं में मैं तो शेखते हैं में मेँ भी हला कर की रहे सी अपके बेला वी